Chitranjan Chainpura प्रस्तुत करते हैं कुछ दोहे संतों की जात। भूल के भी मत पूछिए, भूल के भी मत पूछिएगा संतन की जात। भूल के भी मत पूछिएगा संतन की जात। चितरंजन हृदय बसे स्वयं ही हरि साक्षात। संतों के हृदय में तो साक्षात श्री हरि का निवास होता है भाई। भूल के भी मत पूछिएगा संतन की जात। चितरंजन हृदय बसे स्वयं ही हरि साक्षात। संतों में क्या होना चाहिए? संतन में सदगुण बसे, सदविचार सदज्ञान। संतन में सदगुण बसे, सदविचार सदज्ञान। चितरंजन चाहे सदा सर्व जगत कल्याण। संत तो सृष्टि मात्र का कल्याण चाहते हैं भाई। संतन में सदगुण बसे, सदविचार सदज्ञान। चितरंजन चाहे सदा सर्व जगत कल्याण। संतों की पहचान क्या है? सेवा सज्जनता मिले ना मिथ्या अभिमान। संतों में क्या होता है? सेवा सज्जनता मिले ना मिथ्या अभिमान। सर्व सुलभ और सादगी संतन की पहचान। ये संतों की पहचान है, लेकिन आजकल तो पता नहीं कैसे कैसे संत हो गए हैं जो अपने सामर्थ्य और ऐश्वर्य का प्रदर्शन ही करते रहते हैं। सर्व सुलभता और सादगी तो है ही नहीं। सेवा सज्जनता मिले ना मिथ्या अभिमान, सर्व सुलभ और सादगी संतन की पहचान। सत्य अहिंसा सौम्यता करुणा प्रेम अपार। सत्य अहिंसा सौम्यता करुणा प्रेम अपार। संतन से तो सीखिए करना पर उपकार। संतन से तो सीखिए करना पर उपकार। वेदव्यास जी ने, महर्षि वेदव्यास जी ने जब महाभारत और अठारहों पुराणों की रचना की तो उसमें क्या लिखा उन्होंने? मात्र दो बातें। अष्टादश पुराणे सुव्यासस्य वचनम द्वये परोपकाराय पुण्याय पापाय परपीडनम। परोपकार ही पुण्य है और पर पीड़ा ही पाप है।
संतन से तो सीखिए करना पर उपकार। दुर्लभ है सतसंगति, दुर्लभ है सतसंगति, जो सदगुण के खान। संतों की संगति बड़ी दुर्लभ है भाई। तुलसीदास भी लिखते हैं कि दुर्लभ है सतसंगति, जो सदगुण के खान, संतन के संग बैठिए, मिल जाए भगवान। भगवान का पता कौन बताएगा? संत। और संत बड़े सौभाग्य से मिलते हैं। दुर्लभ है सतसंगति, जो सदगुण के खान, संतन के संग बैठिए, मिल जाए भगवान, मिल जाए भगवान। ऐसे संतन को प्रणाम, नमन।